Hello guys, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे क्रिस्पी चीज़ बॉल, जो बच्चे, बच्चों को तो पसंद आएगी, लेकिन साथ में बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी। ये देखिए एकदम चीज़ी बनकर तैयार है। अक्सर क्या होता है, हम ब्रेड के जो साइड्स होते हैं, किनारे होते हैं, उन्हें फेंक देते हैं, उन्हें यूज़ नहीं करते, लेकिन इन्हें फेंके नहीं, इन ब्रेड के किनारे से बनाएंगे हम चीज़ी बॉल। यहाँ मिक्सी के जार में लिए हैं ब्रेड के किनारे, अब इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए हमने इसका पाउडर बना लिया है। और अब लेंगे एक पैन, डालेंगे ब्रेड क्रम्स और मीडियम फ्लेम पर इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ ब्रेड्स को, यहाँ इन्हें क्रिस्पी होने में दो से तीन मिनट लगे हैं। ये क्रिस्पी हो चुके हैं। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और यहाँ लिए हैं चार उबले आलू, उन्हें मैश कर लिया है। डालेंगे चिली फ्लेक्स, काली मिर्च, पिज़्ज़ा सीजनिंग, ऑर्गेनो, नमक अपने स्वाद के अनुसार। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब थोड़ा थोड़ा सा आलू लेकर उसके बीच में एक स्पेस बनाएंगे और इस स्पेस में डालेंगे चीज़। और अब चीज़ को आलू से अच्छे से कवर करके एक बॉल बना लेंगे और इसी तरह सारी बॉल तैयार कर लेंगे। और यहाँ लिया है मैंने दो चम्मच मैदा, थोड़ा सा पानी डालकर एक इसका पेस्ट बना लेंगे। आप मैदा की जगह कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हो। और अब इस पेस्ट में आलू की बॉल्स को डिप करेंगे। और अब इसे ब्रेड क्रम्स में अच्छे से हर साइड से अच्छे से कोट कर लेंगे। और अब इसे डीप फ्राई कर लेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है और अब हम इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे, जिससे ये अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो जाएं। सभी बॉल्स हमने डाल दिए हैं, अब इन्हें फ्राई कर लेंगे। ये देखिए एकदम क्रिस्पी बॉल्स बनकर तैयार है। बचे हुए ब्रेड के चीज़ी बॉल्स बनकर तैयार है। ये बहुत कम समय में एक आसान सी रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। आप इसे कभी भी बना सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय।